इस वीडियो में दो क्वेश्चन लाया हूँ जो अपकमिंग railway एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा ताकि इसको समझने में कोई दिक्कत ना हो। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए दो क्वेश्चन है। यहाँ पर यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि एक लाइब्रेरी में एवरेज विजिटर संडे में 510 है और बाकी दिन में 240 है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है कि 30 डेज का एक मंथ में जो संडे से शुरू होता है उस मंथ में पर डे एवरेज विजिटर क्या होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, देखिए पहले पर संडे में 510 विजिटर है, मतलब यहाँ पर एक एक संडे में 510 विजिटर है, ठीक है, संडे ही है ये, ठीक है। तो अभी देखिए एक मंथ में कितना संडे होगा, अगर वो मंथ का शुरू संडे से होगा तो संडे से अगर बिगिनिंग होगा तो उस मंथ में फाइव संडे आएगा, फाइव संडे, ठीक है। बाकी दिनों के हिसाब से एक एक संडे में कितना विजिटर ज़्यादा आता है, देखिए 510 माइनस 240 मतलब 270 नंबर्स विजिटर्स ज़्यादा आता है एक एक संडे में, ठीक है। यहाँ तक तो समझ में आ गया। अभी देखिए एक एक संडे में अगर 270 नंबर्स विजिटर आता है तो फाइव संडे में कितना विजिटर ज़्यादा आएगा, इंटू फाइव करना है is equal to one three five zero आएगा, ठीक है। 1350 नंबर्स विजिटर ज़्यादा आएगा, ठीक है, बाकी दिनों के हिसाब से। देखिए हमें यह पूरा कैलकुलेशन नहीं करना है, हमें क्या करना है, यहाँ पर 240 है बाकी दिन का एवरेज विजिटर, ठीक है। यहाँ पर देखिए कितना ज़्यादा विजिटर, 1350 विजिटर सिर्फ संडे के लिए हो गया, ठीक है। 1350 को हम क्या करेंगे, 30 से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पर काटेंगे तो यहाँ पर आएगा 45, तो 45 नंबर्स विजिटर पर डे ज़्यादा आ गया, ठीक है। मतलब एवरेज जो था उसके ऊपर संडे के लिए 45 नंबर्स विजिटर ज़्यादा आ गया। तो हम क्या करेंगे, 240 के साथ हम 45 ऐड कर देंगे तो यहाँ पर नया एवरेज आ जाएगा, मतलब 285 पर डे का एवरेज आ जाएगा 285। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पर इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर बोला गया है कि एक ट्रेडर 26 केजी राइस जिसका प्राइस है ट्वेंटी रुपीज़ पर केजी, उसके साथ अदर्स एक वैरायटी का थर्टी केजी राइस जिसका प्राइस है थर्टी सिक्स केजी पर केजी, इन दोनों राइस को मिक्स करके सेल किया कितना रुपया में, देखिए थर्टी रुपया पर केजी में इन दोनों टाइप का राइस मिला के सेल किया, ठीक है। तो इसमें पूछा गया है कि उसका प्रॉफिट क्या होगा। ये जो दोनों टाइप का राइस है, इन दोनों टाइप का राइस कितना केजी है, ये पहले ट्वेंटी सिक्स केजी उसके बाद थर्टी केजी, ठीक है, मतलब twenty six plus thirty is equal to fifty six K G, ठीक है। अभी इन दोनों टाइप का राइस का कॉस्ट प्राइस क्या होगा, देखिए cost price of 56 KG rice, ठीक है, क्या होगा, 26 इंटू कितना रुपया पर केजी, 20, तो 26 इंटू 20 करना है, प्लस 30 केजी कितना रुपया पर किलो, 36 केजी, तो यहाँ पर कर देंगे 30 इंटू थर्टी सिक्स, ठीक है। यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आएगा 520 प्लस यहाँ पर 30 into thirty six is equal to one zero eight zero, ठीक है। इन दोनों को प्लस करेंगे तो यहाँ पर आएगा one six zero zero, one thousand six hundred rupees, ठीक है। अभी यहाँ पर 56 केजी राइस का सेलिंग प्राइस क्या होगा? सेलिंग प्राइस होगा फिफ्टी सिक्स इंटू कितना रुपया पर केजी, थर्टी रुपया पर केजी, ठीक है, इक्वल टू वन सिक्स एट जीरो, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पर सेलिंग प्राइस मिल गया, कॉस्ट प्राइस भी मिल गया, प्रॉफिट कितना है? प्रॉफिट है one six eight zero minus one six zero zero is equal to eighty rupees profit है, ठीक है। देखिए एट्टी रुपीज़ कितना रुपये में प्रॉफिट है? वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में, ठीक है। तो वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में अगर एट्टी रुपीज़ प्रॉफिट होगा तो हंड्रेड में कितना होगा? हंड्रेड में होगा एट्टी इंटू हंड्रेड करना है डिवाइडेड बाई वन सिक्स जीरो जीरो, इसको काटेंगे तो यहाँ पर आएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी से हंड्रेड को डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आएगा फाइव, तो यहाँ पर आंसर आएगा फाइव परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पर फाइव परसेंट टोटल में प्रॉफिट है।